नमस्कार। एक बार मैं अपने सबसे दाहिनी तरफ से एक बार परिचय करा दूं जो हमारे आज के वक्ता हैं। हमारे साथ kavita krishnan हैं। कविता सीपीआई भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी एमएल की सदस्य हैं और कविता लिबरेशन जो कि उनका माउथपीस है उसके एडिटर भी हैं कविता। और इसके अलावा हमारे साथ डॉक्टर Bhalchandra Kango हैं जो कि सीपीआई नेशनल कमेटी में हैं और युगांतर पत्रिका आती थी महाराष्ट्र यूनिट की, उसके संपादक थे। इसके अलावा हमारे साथ Zafar Agha साहब हैं। Zafar Agha साहब का लंबा पत्रकारी पत्रकारिता का जीवन रहा है और Zafar Agha साहब अभी नेशनल हेरल्ड जो कि अख़बार है उसके संपादक हैं। इससे पहले कौमी आवाज़ के भी संपादक रहे लंबे समय तक। और इसके साथ मेरे ठीक बगल में डॉक्टर Shiv Shakti Nath Bakshi हैं जो कि कमल संदेश जो भारतीय जनता पार्टी की पत्रिका है, माउथपीस है, उसके संपादक हैं। इसके अलावा पब्लिकेशन डिवीजन जो भारतीय जनता पार्टी का है उसके भी आप हेड हैं। तो मैं इस चर्चा की शुरुआत करूं उससे पहले हम लंबे समय से एक एक ट्रेडिशन के तौर पे देखते हैं कि जो आंदोलनों में जुड़े लोग रहे, तमाम गांधी जी ने, आम्बेडकर ने, सबके अपने अपने एक इस तरह के प्लेटफॉर्म थे, लेकिन वो परिस्थितियां दूसरी थी। एक एक साम्राज्यवाद से, एक बड़ी बड़ी ताकत से लड़ने के लिए उन लोगों ने पत्रकारिता को अपना एक एक मोहरा बनाया या उसका एक एक औजार बनाया। आज के परिदृश्य में हम जब देखते हैं और आप लोग जिस तरह से जिन जिस जो प्रकाशन या जिस जिसके एडिटर हैं, उसमें एक एक सामान्य सा सवाल एक दिमाग में आता है कि पत्रकार जो है वो बहुत ही ज़्यादा ओपिनियनेटेड होता है, उसकी अपने विचार होते हैं, बहुत सारी चीज़ों से वो तुरंत उससे सहमत नहीं होता, उसके खिलाफ होता है, बहुत सारी जो चीज़ें चल रही होती हैं। एक पार्टी से जुड़ी हुई किसी पत्रिका से जुड़ने पर या किसी प्रकाशन से जुड़ने पर वो ओपिनियन कितना आड़े आता है, कितना उससे एक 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 कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है और उससे कैसे आप जैसे पत्रकार जो कि पार्टियों के प्रकाशनों के से जुड़े हुए हैं वो उससे कैसे निपट निपट पाते हैं? क्योंकि आपको बहुत सारे मौक़ों पर बहुत जेन्युइन जो आपके अपने विचार हैं बतौर पत्रकार, उनको शायद उनसे समझौता करना पड़ता होगा। तो मैं कविता और फिर डॉक्टर बख्शी से जानना चाहूँगा संक्षेप में, ताकि हम सारे लोग और भी तमाम चीज़ों को जल्दी जल्दी जोड़ सकें उसमें।
दरअसल मैं तो लिबरेशन पत्रिका की एडिटर हूँ और काफ़ी वर्षों से हूँ और मैं इस चीज़ को कुछ दूसरे तरीके से देखती हूँ। मेरे लिए कंसर्न ये है कि लिबरेशन ऐसी पत्रिका है जो दो चीज़ें करती हैं, हमारी कोशिश रही है। एक तो ये कि आ, मेरी पार्टी सीपीआईएमएल या इन जनरल एक लेफ्ट व्यू किसी चीज़ का, यानी इसमें जो राजनीतिक व्यू पॉइंट है वो ढका हुआ नहीं है।
जी।
बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स होते हैं जो तथाकथित निष्पक्ष होते हैं, लेकिन उनका पक्ष होता है। यहाँ पक्ष बिल्कुल साफ है, यहाँ बिल्कुल कोई पर्दा नहीं है, बिल्कुल साफ है। तो उस पक्ष की तलाश में जो लोग हैं उन्हें मिले कुछ खुराक, उनको पढ़ने को मिले, उनको समझने को मिले, एक चीज़। दूसरी चीज़ की हमारी कोशिश रहती है कि बहुत सारे ऐसे आंदोलनों की खबरें जो अदरवाइज मीडिया में आ, आती भी होंगी तो चार लाइन कहीं आ, आ करके ख़त्म हो जाती होंगी। उदाहरण मैं एक दूं तब मैं अपनी बात समाप्त करूंगी कि सैनिटेशन वर्कर्स का आंदोलन बैंगलोर का, उसमें न्यूज़ में आया है, छोटे छोटे आपको रिपोर्ट्स मिलेंगे कहीं, लेकिन अगर आपको इन डेप्थ एक बढ़िया रिपोर्ट जहां उन महिलाओं ने अपनी अपने स्वर में क्या क्या कहा है वो जानना चाहते हैं, तो आपको शायद लिबरेशन के अलावा कहीं नहीं मिलेगा।
डॉक्टर बख्शी, आप इसको कैसे देखते हैं? ओपिनियन का जो कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है, कई बार आता है कि आपको अपने विचारों को दबाना पड़ता है।
देखिए, ये जो जिस क्षेत्र को जिस सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद कहूँगा कि पत्रकारिता के इस जमात में आपने हमें मतलब कंसीडर किया, शामिल किया, क्योंकि इस प्रकाशन से जब हम जुड़े, और कविता जी भी लगभग उनका भी यही अनुभव रहा होगा, हम एक कार्यकर्ता के नाते जुड़े, एक पत्रकार के नाते नहीं जुड़े, क्योंकि एक्टिविज्म के फील्ड से हम आए हैं, पत्रकारिता की हमारी कोई ट्रेनिंग नहीं है, और जो हमारा संग, हमारी जो संगठन है उसके कुछ कंसर्न है, उसके अपने मुद्दे हैं, उसके अपने कुछ विचार हैं, विचारधारा है, उस पर चलती है।
जी। जी।
और आप देखेंगे कि पूरे समाज में तमाम इस तरह के संगठन हैं, चाहे वो सामाजिक क्षेत्र में काम कर रहे हों, अध्यात्म के क्षेत्र में काम कर रहे हों, यहाँ तक कि आर्थिक विषयों पर भी काम करने वाले अलग अलग पत्रकारिता के क्षेत्र में अपना योगदान कर रहे हैं, और मेन स्ट्रीम पत्रकारिता भी है। तो इसमें हमारे जो कई बार ऐसे होते हैं, और ये शुरू से स्वतंत्रता आंदोलन की बात तो है ही, यहाँ ही नहीं, यूरोप में भी जब पत्रकारिता का मैं भी पढ़ रहा था, ये विषय जब आया तो जो पत्रकारिता का जो मेन स्ट्रीम पत्रकारिता का उदय ही इस उस वक्त हुआ जब लोगों को ये लगने लगा कि एक, एक खास तबके को कि ये जितने भी वोटर्स हैं, हमारे देश की जनता है, इनके लॉयल्टीज़ जो है केवल पॉलिटिकल पार्टीज़ तक सीमित ना रहें, यानी कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो विचार थे वहाँ तक पहुँच रहे थे और उस विचार के शिकंजे में या उससे ही केवल प्रभावित रहे, दूसरे विचार भी उनके पास आए, इसलिए मेन स्ट्रीम पत्रकारिता का उदय होता है। तो ये बात मतलब उल्टी है, जो हम बोल रहे हैं उसके सीधे नहीं उल्टी जा रही है। तो यानी पार्टी पत्रिका और प्रकाशन और इस तरह के जितने भी तमाम तरह के विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले जो संगठन हैं, वो अपना अपना एक मुखपत्र रखते हैं, अपने विचार रखते हैं जिस पर उनका आस्था होता है, कुछ मान्यताएं हैं, उनकी विचारधारा है, उसके आधार पर।
तो आप ये बस बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि आप एक फिक्स एक एक आपका दायरा है, कुछ एक टारगेट ऑडियंस है, उसके लिए काम करते हैं, उसमें बहुत सारे नए लोगों को जोड़ने के लिए या आम जो पाठक है उसको जोड़ने का कोई बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं होती उसमें।
नहीं, आम पाठक देखिए, इसमें हमारा जो प्रमुख फोकस है, जैसे जो अपना पार्टी का की पत्रिका है, उसका मुख्य फोकस है अपना कार्यकर्ता, हमारे जो एक्टिविस्ट हैं उन तक अपनी बातों को ले जाना, विभिन्न विषयों पर वो समाज तक कैसे ले जाएं। तो बहुत सारे ऐसे हैं जो कि किसी पार्टी के नहीं, फिर भी हमारी मैगजीन को खरीदते हैं, पढ़ते हैं और हमारे विचारों को जानते हैं।
डॉक्टर कांगो, मैं आपसे जानना चाहूँगा।
कि आपका टारगेट किस कौन होता है? नए लोगों को जोड़ना, आम लोगों तक अपनी बात पहुंचाना, या फिर एक फिक्स जो आपके कमिटेड कार्यकर्ता हैं उन तक केवल विचारों को बार बार पहुंचाना?
ने जैसा कविता जी ने कहा, मुख्य मुद्दा जो है कि हम पार्टी से जुड़े हुए लोग कार्यकर्ता हैं, एक्सीडेंटल जर्नलिस्ट हैं, ऐसा कह सकते हैं हम।
हाँ।
तो हमारा मुख्य काम जो होता है, <laughs> हमारा मुख्य काम जो रहता है वो हमारी पार्टी के जो लोग हैं उनको पार्टी की एक्टिविटीज़ के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बताएँ, क्योंकि मेन मीडिया में जितनी स्पेस चाहिए उतनी मिलती नहीं है, हमारी तकरार रही है पहले से।
प्रधानमंत्री अब तक एक्सीडेंटल होते थे। जी।
तो उसको दूर, वो खामी को दूर करने के लिए ये ऑर्गन चलाया जाता है। लेकिन साथ साथ दूसरा जो कंसर्न है कि पार्टी की कुछ भूमिकाएँ हैं, कुछ विषय है जो आम लोगों तक पहुंचे, इसके लिए क्या करना चाहिए, इसके लिए भी हम स्पेशल इश्यूज निकाल कर लोगों तक पहुंचने की, हमारे पास कुछ परंपराएं हैं, जैसा महाराष्ट्र में दिवाली के टाइम पे स्पेशल इश्यूज निकलते हैं, मैं समझता हूँ बहुत निकलते हैं, सब मैगजीन्स निकालते हैं, तो हमारी पार्टी भी उस वक्त निकालती है जिसके अंदर हम सभी कंसर्न्स एड्रेस करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुख्य मुद्दा जो है कि हमारा पार्टी जनरल ये हमारे लोगों के लिए हमारी पार्टी एक्टिविटीज़ और पार्टी की व्यूज़ अपने पार्टी के तमाम लोगों तक पहुंचाने के लिए करते हैं।
तो एक तरह से जो लोग जो वर्क पावर वर्क आता है वहाँ से, मैन पावर आता है, वो पहले से फिल्टर्ड होता है, वो कमिटेड होता है उस आइडियोलॉजी के लिए, क्योंकि काम जो पार्टी का है वो बहुत कमिटमेंट का होता है। बहुत संभव है कि अगर कोई उसमें सेबोटाज करना चाहे और उसमें कोई दूसरी विचारधारा की कोई दूसरी पार्टी उसमें किसी को इन्फिल्ट्रेट करना चाहे तो वो कर सकता है, उस उसमें डैमेज कर सकता है। तो ऐसी स्थिति ना आए, ऐसी स्थितियों से बचने के लिए भी क्या आप लोग सतर्क रहते हैं कि जिसको लेना है बहुत कमिटमेंट उसका उसका बैकग्राउंड और किस तरह से फिल्टर कैसे करते हैं मैन पावर का आप लोग?
नहीं, एक तो पार्टी जनरल ये पार्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो पार्टी की जो लीडरशिप रहती है वो किसके ऊपर ये जिम्मेदारी दी जाए ये सोच समझ के करती है। सेकेंड, एडिटोरियल बोर्ड जो रहता है वो भी कौन सा आर्टिकल होना चाहिए कौन सा नहीं, इसके बारे में चर्चा करता है। तो बड़ी मुश्किल है किसी को अगर इन्फिल्ट्रेट करके कुछ गलत न्यूज़ डालना है, कुछ करना है, तो उसके लिए हमारे पार्टी के लिए तो
गलत न्यूज़ नहीं डालना, लेकिन सपोज कि आपकी योजनाएं क्या हैं, आपके फ्यूचर प्लान क्या हैं, किस तरह से इन तमाम चीज़ों में।
हाँ, ये,
हाँ, कविता कुछ कह रही हैं।
<laughs> नहीं, मैं तो एक्चुअली कहना चाह रही थी कि शायद आ, कुछ इसके इसकी समझदारी को लेकर के कि क्या काम है ये थोड़ा सा मतलब फिट नहीं हो रहा।
जी,
एक्चुअली क्या है कि जैसा डॉक्टर कनुंगो ने कहा, डॉक्टर कांगो ने कहा, ये पत्रिका जो है इसके अपने नॉर्म्स ज़रूर हैं, ऐसा नहीं है कि उसके अपने नॉर्म्स नहीं हैं, लेकिन वो आम पत्रकारिता के नॉर्म्स से थोड़ा हट के होंगे।
अलग
वो नॉर्म्स क्या हैं? वो देखिए, हम लोग चाहते हैं, माने फॉर इंस्टेंस लिबरेशन का एक बहुत बड़ा जो ये होता है वो है मार्क्सिस्ट शिक्षा का, तो वो पॉपुलर तरीके से कैसे हो, उसकी भाषा बिल्कुल सरल और बिल्कुल आ, आ, लोगों तक समझने वाली भाषा कैसी हो, और एक मार्क्सवादी नज़रिए से बहुत सारी चीज़ों को कैसे देखें, इवन कल्चर या फ़िल्म पे अगर कोई चर्चा रख रहे हैं, हम लोग बहसें भी करवाते हैं लिबरेशन में, लेकिन हम इसको कहेंगे कि ये बहस है, हमारे गेस्ट हैं जो हमारे विचार से सहमत नहीं हैं और वो हमारी पत्रिका में कुछ लिख रहे हैं, ये बहस के लिए हमने उनको इन्वाइट किया है कि आप लिखिए।
आम आदमी की बात।
इस तरह की बहसें भी हम करवा चुके हैं, या इवन पार्टी के भीतर भी अगर कोई ऐसी बहस है तो उस बहस को भी हम लिबरेशन पत्रिका के जरिए या अन्य पत्रिकाओं के जरिए हम चलाते हैं। लेकिन ये लिबरेशन की पत्रिका है, ये सीपीआईएमएल की पत्रिका है, ये एकदम क्लियर है।
लोगों को अपेक्षा रहती है जी।
अब जो ऑडियंस वाली बात आपने कही उसमें मैं जल्दी से ये कहना चाहती थी कि एक्चुअली लिबरेशन की लिबरेशन के ग्राहक जो हैं वो पार्टी के सदस्य ही नहीं हैं। लिबरेशन के ग्राहक बहुत सारे हैं, दिल्ली शहर में आपके पास में बहुत सारे आ, ऐसे एकेडमिक्स हैं और पत्रकार हैं जो पसंद करते हैं। और मेरे मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने कहा है कि बहुत बढ़िया कंटेंट है, they look forward to it, क्योंकि एक तरह का इन डेप्थ कंटेंट जो वेरी वेल रिसर्च्ड हो, जो बिल्कुल वेल मतलब आपको हर पॉइंट कहाँ से आपको मिला है ये पूरे फुटनोटेड हो, रिसर्च्ड हो, कहीं कोई गलत खबर नहीं है, ये हमारे उसूल ज़रूर हैं जिसको हम बहुत केयरफुली फॉलो।
ठीक बात। इसमें आ, मैं Zafar Agha साहब को लाना चाह रहा था, एक, एक इसके एक और पहलू पर बात करेंगे, फिर मैं दूसरे विषय की तरफ इसके बढ़ना चाहूँगा। कभी अगर ऐसा इस ऐसी स्थिति आई Zafar Agha साहब की बहुत कमिटेड कोई नया आदमी आ रहा है आपके यहाँ, थोड़ी सी आपकी स्थिति अलग है क्योंकि नेशनल हेरल्ड उतनी कमिटेड पार्टी के लिए के उससे पहचान नहीं, लेकिन पार्टी का अखबार है ये लोगों को पता रहा है। कोई बहुत कमिटेड इस तरह का लड़का आ गया, कोई बहुत टैलेंटेड और वो और जिसके अपने बहुत स्ट्रांग ओपिनियन हैं किसी किसी मुद्दे को लेकर, जबकि आपको पार्टी लाइन को टो कर रहे हैं, बहुत सारे मुद्दों पर पार्टी क्या सोचती है उसके हिसाब से चलना है, तो ऐसी स्थिति क्या कभी आई है आप लोगों के सामने? और अगर आती है तो कैसे उसको उससे निपटने का क्या तरीका है?
इससे पहले कि मैं आपका सवाल का जवाब दूं, मैं एक बात पॉइंट आउट करना चाहता हूँ।
जी।
कल इसी शहर में पत्रकारिता के जगत में एक ऐसी अन, अन, अनूठी बात हुई है जो जिसके बारे में हिंदुस्तान में कम कम से कम पहले कभी नहीं सोचा जा सकता था। आज टाइम्स ऑफ इंडिया के फ्रंट पेज पे वो खबर छपी है। फाइनेंस मिनिस्ट्री के करस्पॉन्डेंट को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बुलाया गया और प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले रूल्स लेट डाउन किए गए। Certain officials, finance ministry officials जो थे, उन्होंने ब्रीफिंग दी, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनसे ये कहा गया कि आप कोई सवाल नहीं पूछ सकते।
हम्म।
क्या हिंदुस्तान की, इस देश की पत्रकारिता में इससे पहले कभी ये बात हुई हो किसी पार्टी की ओर से, किसी या किसी सरकार के मंच से या किसी भी मंच से, कि पत्रकार को सवाल पूछने का हक ही न हो?
हम्म।
इस परिप्रेक्ष्य में मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये डिबेट ही बेकार है।
हम्म।
कहाँ बची है पत्रकारिता?
हम्म। तो आपको लगता है
Is there any, is there, I mean, we are living in a world of agenda journalism. You are, you are broadly saying that the, the, the party organs carry a certain agenda. Hmm. Where, where, where is journalism?
Hmm.
The, the debate should have been how to rescue journalism in this.
नहीं, इस पर हम आएंगे सर, ये तो एक ji
I mean, it's, it's just one minute. We are facing a finance ministers, finance ministry tells the correspondent, accredited correspondents that you cannot, in accredited correspondents, कि आप मिनिस्ट्री में दाखिल नहीं हो सकते।
हम इस पर बात, असल में ये थोड़ा दूसरे तरह का, ये उसके डिस्कशन का फोरम नहीं है, लेकिन ये महत्वपूर्ण, हाँ
नहीं, ये आपके मुद्दे से जुड़ा हुआ मुद्दा है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो परि-, मैं सारे, मेरा सारा जीवन मेन स्ट्रीम जर्नलिज्म में कटा, आप जानते होंगे और बताने की ज़रूरत नहीं, बड़े बड़े फोरम्स में रहा, बड़ी I mean, there comes a situation when I was forced out of job because I wanted to take a position, independent position.
जी जी। hmm.
And for 10 years I couldn't work anywhere.
तो उसी लिहाज से मैं जानना चाह रहा था कि आज की स्थिति में अगर आपके सामने नेशनल हेराल्ड में कोई ऐसी सिचुएशन आती है, आ जाए, तो मैं एक काल्पनिक स्थिति अगर मान की बात कर रहा हूं, तो आपको कैसे, अगर आती है तो?
अभी तक, अभी तक तो नहीं आई, अभी तक नहीं आई। मैं समझता हूँ कि हम इसको डील कर सकते हैं। एक तो पहली बात ये कि आपने शायद ये बात कही खुद अपने उसमें कि नेशनल हेराल्ड उस टाइप का पेपर नहीं है, उस टाइप का फोरम नहीं है कि वी अभी तक मैं तो समझता हूँ कि मैं, मेरे दिमाग में अभी तक as editor, I am group editor there, I am heading the all तीनों डिजिटल प्रॉपर्टीज़, उर्दू, हिंदी, इंग्लिश और प्रिंट, सारी चीज़ें मैं हेड कर रहा हूँ।
जी। जी।
अभी तक uh, मेरे दिमाग में जब मैं जब सुबह जाता हूँ या निकलता हूँ तो मेरे दिमाग में कभी ये नहीं आता कि मैं पत्रकार की किसी पार्टी के पेपर में जा रहा हूँ।
किसी पार्टी के लिए काम।
और हमारे यहाँ मैं I don't deny that there are certain situations जिसमें ये ए, हमको पार्टी कंसर्न के बारे में सोचना पड़ता है। और ये मेरी 40 साल की पत्रकारिता हो गई, ये ऐसा नहीं है कि यहाँ सिर्फ ऐसा हो रहा है। जब मैं इंडिया टुडे में भी था तब भी यही था, और दूसरी जगहों पे भी जहाँ जहाँ रहा हूँ, हर, हर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन का अपना एक एडिटोरियल पॉलिसी होती है, उसके उस फ्रेमवर्क से बाहर वो नहीं, कोई भी नहीं जा पाता।
आप चारों लोगों से एक और इसका दूसरा पहलू, टेक्नोलॉजी बहुत आगे जा चुकी है, अब तकनीकी का ऐसा समय है कि बख्शी जी से सवाल मैं ज़्यादा करूं क्योंकि इनकी पार्टी इस मामले में बहुत आगे खड़ी है बाकी पार्टियों से, और फेसबुक है, ट्विटर है, जहां पर एक मिनट में आप लाइव करते हैं मोदी जी और 10, 20, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ लोगों तक अगले एक घंटे आधे घंटे में पहुंच जाते हैं। ऐसी स्थिति में दिन ब दिन जो आप लोग काम करते हैं, जहाँ तक आप अपनी बात पहुँचाते हैं, उसकी, उसका क्या रेलेवेंस, कितनी प्रासंगिकता है, कितने, कब तक और बचे रहने का क्या मतलब है, इतने सारे संसाधन लगाने के बाद, इतनी सारी चीज़ों के बाद जो आप लोग करते हैं उस काम की, वही संदेश आप उन्हीं नेताओं की अपने लोगों के बीच में पहुंचा रहे जो वो आज की तकनीकी व सक्षम दौर में दो मिनट में पहुंचा सकता है और बहुत बड़ी जमात तक पहुंचा सकता है।
देखिए, <clears throat> हमारी जो पत्रिका है कमल संदेश, आज से तीन चार वर्ष पहले तक हम लोग इसको बहुत ही पारंपरिक तरीके से निकालते थे और बहुत पहले जो एक फ्रेमवर्क तय हुआ होगा उसके अंतर्गत यह पत्रिका निकलती थी।
जी।
लेकिन अभी जब पूरे देश में ये जो अपना पब्लिकेशन डिपार्टमेंट है उसका जब मुझे प्रभार दिया गया तो उसके बाद हमने तकनीक का इस्तेमाल करने का मतलब मन बनाया और इसके बाद आप ये देखेंगे कि उसमें हमें बहुत सफलता मिली है। जैसे कि पूरी पत्रिका को हमने ऑनलाइन किया। ऑनलाइन करने के साथ हमारी एक सोशल मीडिया डिपार्ट ये जो सोशल मीडिया का डिपार्टमेंट है, आईटी का डिपार्टमेंट है, जो अपना अलग काम करती है, लेकिन हमारा काम अलग है पब्लिकेशन डिपार्टमेंट का। और पब्लिकेशन डिपार्टमेंट में भी हमने इस अपनी जो पत्रिका है और भी विभिन्न कई प्रकार के प्रकाशन हैं उसको हमने सोशल मीडिया पर भी डालना शुरू किया। अब देखिए, कमल संदेश को पढ़ने वाले पहले ग्लोबल लेवल पे लोग थे। आप यूके में भी जाता है, यूएस में भी जाता है और बहुत सारे जगह पर जहाँ पर हमारे जो पार्टी है, हमारी विचारधारा को मानने वाले या उसके लिए काम करने वाले लोग वहाँ पर भी हैं और कमल संदेश के वो ग्राहक हैं, उनके लिए हम अलग से सब्सक्रिप्शन लेते थे जो कि डॉलर में या पाउंड्स में उसका तय होता था। लेकिन क्या
तो उसमें ऐसा, मैं ये जानना चाह रहा था बख्शी जी कि उसमें नया ऐसा क्या होता है कि जो मोदी जी बाकी फेसबुक अपने इंटरेक्शन में अलग बोलते हैं और कमल संदेश में वो अलग क्या होता है?
हम्म ये कमल संदेश में एक तो जो फेसबुक इंटरेक्शन है वो क्या है, लाइव होता है, उसमें इंटरेक्शन मतलब वो लाइव होता है। कमल संदेश में क्या है कि कई बार वो जो भाषण है उसके मुख्य अंश, क्योंकि हमारा एक स्पेस का लिमिटेशन भी होता है और ऑनलाइन एडिशन में स्पेस हमारे पास अनलिमिटेड होता है, तो उसको हम ज़्यादा डाल सकते हैं, वीडियो डाल सकते हैं, इसका ग्लोबल आउटरीच होता है। अब जैसे कमल संदेश आज जैसे हम छापे यूएस भेजना है तो पता चला दो महीने बाद पहुंचेगा, लेकिन टेक्नोलॉजी के माध्यम से रियल टाइम में वो अवेलेबल है। और आपको ये जानकर और भी मतलब आश्चर्य होगा कि आज जो हम सब्सक्रिप्शन जो है अपने एक्टिव मेंबर्स को ही देते हैं। जो हमारा पार्टी का एक्टिव मेंबर होता है वो हमारा ग्राहक होता है, मतलब सब्सक्राइबर होता है मैगजीन का। लेकिन आज की तारीख में ऑनलाइन करने के बाद बिना किसी प्रयास के हर रोज़ बड़ी संख्या में सब्सक्रिप्शन हमें मिलता है। कोई भी यदि आता है तो वो ऑनलाइन जाकर उसे सब्सक्राइब करता है और ऑनलाइन हमें पेमेंट करता है। तो उसका एक
यही सवाल यही सवाल मैं कविता और डॉक्टर कांगो से भी करना चाहूँगा कि आप लोगों की टेक्नोलॉजी के इस बहाव वाले दौर में, मतलब ऑपुलेंस वाले दौर में भी आप लोगों की जो प्रेजेंस है बहुत कम है और कहा जाता है कि टेक्नोलॉजी के ज़रिए आप बहुत सारी चीज़ें बहुत आसानी से अचीव कर सकते हैं, लेकिन वहाँ आप बहुत पीछे हैं, तो वो उसको कैसे फिल कर सकते हैं?
हाँ। नहीं, हम लोगों के पत्रिकाओं का एक सोशल मीडिया इंटरफेस भी है और हम इसको डेवलप भी कर रहे हैं।
अच्छा।
लेकिन मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे लगा, माफ़ करिएगा आपके सवाल का ठीक ठीक जवाब नहीं है, लेकिन बहुत ज़रूरी एक बात मुझे लगती है इस संदर्भ में। मुझे लगता है कोई पत्रिका किसी पार्टी की है कि नहीं है। अब ऑस्ट्रेलिया में ग्रीन लेफ्ट वीकली है, बहुत पॉपुलर पत्रिका है, मूवमेंटल पत्रिका है, बहुत सारी पत्रिकाएँ। पत्रिका का को उस नज़र से देखने के बजाय अगर उसमें अगर दूसरा सवाल करते हैं, अगर आप पूछते हैं कि इसका सत्ता से क्या रिश्ता है, सरकार से क्या रिश्ता है, मेरी पार्टी सरकार में कहीं नहीं है।
हम्म।
हम हमारा सरकार, किसी सरकार को बचाना और बिगाड़ना ये कोई ये नहीं है। सरकार से, सत्ता से सवाल करना अगर पत्रकारिता का काम है तो शायद सबसे मुक्त तरीके से हर सत्ता से हम सवाल करते हैं। मेरी मैगजीन में अगर आप देखेंगे, और मैं इसमें कहूँगी कि ज़रूर देखिए, तो चीन में जो सरकार है इस समय, कहने को तो वो मार्क्सवादी और तमाम चीज़ें हैं, लेकिन चीन में वहाँ छात्रों पर दमन कैसा हो रहा है, मार्क्सवादी कहलाने वाले छात्रों का दमन कैसे हो रहा है या मजदूरों पर दमन कैसे हो रहा है, वो भी आपको मेरी पत्रिका में, वहाँ मुसलमानों पर दमन क्या हो रहा है वो आपको मेरी पत्रिका में, हमारी पत्रिका में पढ़ने को मिलेगा, जैसा कि आपको कन्हैया कुमार पर <laughs> दमन कैसे हो रहा है हमारे देश में वो भी पढ़ने को मिलेगा। किसी सत्ता सरकार को बचाने का एजेंडा इसका नहीं है। That should be the test for any newspaper. वो किसी भी प...
तो
और उसमें बहुत सारे फेल होंगे और हम तो बहुत फ्लाइंग कलर्स के साथ पास।
जी जी। एक सेकंड बस हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या? बख्शी साहब यही है यही बता दें कि कैसे निपटते हैं इन चीज़ों से।
देखिए, लोकतंत्र में हम लोग हैं और यहाँ पर जो विभिन्न पार्टियाँ हैं वो सत्ता के लिए ही काम करती हैं, सत्ता में आने के लिए। या लिबरेशन है और C P I M L है, ये भी सत्ता में आने के लिए काम कर रही है, चुनाव लड़ रही है और मौका मिलेगा तो ये भी कभी सत्ता में आ सकते हैं।
तब इनको बदलना पड़ेगा अपना।
तो बस, लेकिन नहीं, देखिए वो तो अलग फोरम है उसका, इस तरह की डिबेट का फोरम अलग है।
वो अलग चीज़ है अलग बहस है हाँ।
लेकिन जहाँ तक बात है, अब जैसे आपने शेनमान स्क्वायर की बात की, उस वक्त आपने क्या पोजीशन लिया था जब ये घटना घटी थी? और अच्छा, आ, और इसके साथ साथ ये जो पूरा लेफ्ट है, इसके अंदर भी हम मानते हैं कि इसमें विविधता है, कई अलग अलग धड़े हैं, अलग अलग विचार इसके अंदर, हाँ, इसके अंदर वेरिएशन है।
दो लोग तो बैठे ही हैं सामने ही।
तो ये इनका इंटरनल डिबेट है, इस डिबेट में हम नहीं पढ़। लेकिन क्या होता है, चीन में जो सत्ता में है और उसकी यदि उसका मुखपत्र उसका विरोध करता, तब तो हम मानते कि ये जो विरोध जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी के में किसी लोकतांत्रिक परंपरा कोई रही है और उसके अंतर्गत ये विरोध हो रहा है, या फिर सोवियत संघ में जो हो रहा होगा और उस वक्त उसका जो मुखपत्र ने विरोध किया होता तो बात होती। तो हमारा यह है, जब सत्ता में भी आते हैं तब भी इस पत्रिका का एक इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हमने जिस जिन बातों को कहकर हम सत्ता में आए थे वो आखिर हम कितना तक कर रहे हैं। और उस जी।
डॉक्टर Zafar Agha साहब कुछ कह रहे थे Zafar Agha साहब से एक बार।
भाई, मैं ये कह रहा था कि कविता ने जो बात उठाई है वो सबसे अहम बात है। पत्र, हमने पत्रकारिता ज्वाइन ही इसीलिए की, हम मेन जर्नलिज्म में आए इसीलिए कि we were I mean we wanted to be anti establishment. अगर पत्रकारिता एंटी एस्टेब्लिशमेंट नहीं है तो पत्रकारिता नहीं है।
तो फिर मेरा अपना आपसे एक अगला सवाल है कि किसी भी पार्टी से जुड़े अखबार से जुड़ने पर वो चीज़ बाकी रह जाती है?
अभी तो मुझे इस फोरम में जितनी आज़ादी इस इस इस, इस समय मिल रही है, मैं समझता हूँ कि किसी और मेन स्ट्रीम मीडिया में मुझे वो आज़ादी नहीं मिल सकती।
अच्छा।
ये और इसको ज्वाइन करने का एक कारण यही है।
कविता भी हाँ कविता भी कुछ।
ज़फ़र ज़फ़र जी के समर्थन में मैं एक मैं एक अनुभव शेयर करूँ कि नेशनल हेराल्ड में जब मुझे कहा गया कि आप कोई ओपिनियन पीस दीजिए, मैंने कहा था कि मैं जिस विषय पर लिख रही हूँ और वो कश्मीर पॉलिसी पे था तो मैं I am a very severe critic of Congress policy on Kashmir तो क्या मुझे लिखने का तो उन्होंने कहा था कि नहीं, बिल्कुल आप लिखिए। और उसमें बिना किसी छेड़छाड़ के मेरा बहुत ही हार्श क्रिटिक कैरी किया गया।
ये इस एक एक
एक सवाल बस मैं एक छोटा सा सवाल रख दूँ फिर अपना। ज़फ़र साहब आपने कविता से कहा कि आप लिखिए एक आर्टिकल या मतलब नेशनल हेरल्ड ने लिखवाया।
नहीं उससे पहले जी जी।
क्या जैसे कविता से नेशनल हेरल्ड लिखवा सकता है वैसे ही बख्शी से जिसे भी लिखवाता है?
हाँ लिखवा सकते हैं। अब ये ये अभी तक हमने रिक्वेस्ट नहीं की मगर ऐसी कोई कोई पॉलिसी पॉलिसी डिसीज़न नहीं है।
लिखवाता है या नहीं मैं ये?
इस
और एक सेकंड मैं बता दूँ कि हमने बहुत मतलब अपनी पार्टी कांग्रेस पार्टी के ख़िलाफ़ मैं तो खैर उस पार्टी से मैं जुड़ा हुआ नहीं हूँ कभी नहीं जुड़ा रहा। और कांग्रेस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बहुत हार्श वो चीज़ें छापी हैं। एंड we ये सारे पत्र मेन स्ट्रीम जर्नलिज्म में भी होता है उस ऐसी सिचुएशन में हम ये कह देते हैं कि ये ऑथर का अपना व्यू है और बख्शी जी is most welcome या
हम्म। हाँ उसके तरीके हैं।
अभी देखिए, अभी इसी संदर्भ में कहना चाहता हूँ, अभी हाल ही में महाराष्ट्र में कांग्रेस का एक मुखपत्र है, अभी नाम ठीक से मुझे ध्यान में नहीं आ रहा, लेकिन मीडिया में बहुत छाया हुआ था कि उस मुखपत्र में जो है संघ के विषय में और भाजपा के विषय में और भाजपा के जो शीर्ष नेताओं के दो तीन लेख ऐसे काफ़ी प्रशंसा में छपे और नेहरू जी की नीति के खिलाफ छपे। उसके बाद क्या हुआ, पूरा मीडिया ने उसे विषय बनाया और उसके बाद संजय निरुपम उसके संपादक थे, उन्होंने पब्लिकली माफ़ी मांगी और जिसने उसे छापा था उसे नौकरी से निकाला वहाँ से। तो ये सबकी जानकारी में कि आप इस तरह से यदि छापते हैं उस तरह से तो उसका क्या हश्र हो सकता है। ये है कि हाँ, जब वैचारिक कार्यकर्ता ही जब उसकी कमान संभालता है तो उसको एक नया आयाम देता है। लेकिन आप जैसे हायर करके लाते हैं जर्नलिज्म के बैकग्राउंड से और आप एक पार्टी की पत्रिका चलवाना चाहते हैं तो ये सब फिर होते हैं।
डॉक्टर कांगो कुछ
एक चीज़ और मैं sorry to I am
नहीं, मैं
हाँ।
sorry before you come down to एक चीज़ एक चीज़ बड़ी शॉकिंग है हमारे लिए।
जी।
आप ये कह रहे थे कि अगर कोई बच, कोई पत्रकार आता है और वो ये कहता है कि हम बड़ा I don't find in this generation that fire, fire in their belly to question the authorities and question. That is a very shocking development. I कम से कम
यहाँ सर इस इसमें चार चेहरे हैं जिनको मैं जानता हूँ और वो केवल अपने काम की वजह से ही इस देश में अब तक जितने प्रतिष्ठित पुरस्कार हैं वो पाए हैं। तो मैं ये जनरेशन वाला जो गैप है ये सवाल थोड़ा सा ये इस बहस को मैं बहुत वैलिड नहीं मानता हूँ।
नहीं मैं ये नहीं कह मैं ये ये तो नहीं हो सकता डिसेंट कभी किसी समय ख़त्म नहीं हो सकती। लेकिन हमारे समय में जो जो वो था वो
मैं आपके
हाँ डॉक्टर कांगो।
अब
अगले सवाल, पिछला जो सवाल था सोशल मीडिया के बारे में, कुछ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है उसके लिए शेयर करना चाहता हूँ।
हाँ।
सोशल मीडिया आने से डेफिनेटली पार्टी में एक नया काम बढ़ गया है। सोशल मीडिया प्रोजेक्शन पार्टी को कैसा दिया जाए, उसके लिए अलग सी टीम काम करती है, उनके साथ हमको कोऑर्डिनेट करना पड़ता है। लेकिन जब हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक पॉलिसी थी कि जो पत्रकार है, पर्टिकुलरली कमिटेड पत्रकार है, वो लोगों तक पहुंचे उसके लिए उसको कंसेशन दिया जाता है पोस्ट से।
जी।
और मगर धीरे धीरे मैंने देखा है कि पॉलिसीज आर चेंजिंग. अब वो इतने रिस्ट्रिक्शंस हो गए कि उसका पेपर का वेट कितना होगा, आपका एग्जैक्ट टाइमिंग कितना होगा। पहले फ्राइडे को, फ्राइडे के जगह सैटरडे भी चला जाता तो they used to post it. Now Friday को चार बजे के बाद जाएगा और आपका प्रेस, आपका मैगजीन जाता है तो जैसे that you cross the limit will not send it. So धीरे धीरे रिस्ट्रिक्शंस आ रहे हैं, प्लस पोस्टमैन भी खत्म होने से people are not getting some subscriptions we are getting, but we are also getting the complaints that हमारे पास आपका पत्र नहीं आ रहा है।
जी। जी। हम्म।
So that is this is compelling us to go on social media. So internet becomes a website and everything because you have to post yourself.
हम्म हम्म।
So social media में ये भी हो रहा है।
मुझे समय का थोड़ा सा
The government policies are also forcing us to go to social media.
जी, मुझे समय का थोड़ा सा ध्यान रखते हुए एक और सवाल है जिस पर बहस करना बहुत ज़रूरी मुझे लगता है। एक आ, हमारी बातचीत हो रही थी और उसमें आपके दिल्ली इकाई के एक भाजपा के नेता से बातचीत हो रही थी हमारी, और उनका ये कहना था कि आजकल जो भाजपा के हमारे प्रवक्ता हैं वो टेलीविज़न पे जाना बंद कर दी, जाना नहीं चाहते हैं। तो बहुत स्वाभाविक सा सवाल है कि आप लोगों की सरकार है, आप लोगों की बात हो रही है, आप लोग टेलीविज़न पे क्यों नहीं जाना चाहते हैं? उनका ये कहना था कि आज की तारीख में जो टेलीविज़न के पत्रकार हैं वो टेलीविज़न पे वो जो लाइन लेते हैं, वो जो बातें कहते हैं, वो उस लेवल पे वो एक्सट्रीम पॉइंट ऑफ व्यू पे खुद लेकर चले जाते हैं कि खुद पार्टी या भारतीय जनता पार्टी या जो सत्ताधारी पार्टी है वो भी उससे तारुफ नहीं रखती, वो उससे सहमत नहीं रखती।
कांग्रेस ने भी अपने प्रवक्ताओं को मना कर दिया अभी आप।
न, वो तो अलग चीज़ है, उन्होंने मना कर दिया, लेकिन आ, मैं मीडिया की सच्चाई बता रहा हूँ कि मीडिया में ये स्थिति आ गई है कि वो पार्टी और सरकार की तरफ से इतनी ज़्यादा बातें कह रहे हैं या इतनी उस, उस वो ऐसी पोजीशन ले रहे हैं जिसको पार्टी ही नहीं डिफेंड कर सकती। तो ऐसी स्थिति में मतलब आपको लगता है कि अगर आ, सारा काम जब वो कर ही रहे हैं तो आपको लगता है कि आप लोगों के काम धाम पे कोई संकट है या नौकरी किसी संकट में है?
देखिए, ये जो विषय है पूरा, ये मीडिया जो है अलग अलग मीडिया हाउसेस हैं, उनकी अलग अलग पॉलिसी है।
जी।
अभी ज़फ़र साहब ने भी बोला कि उनके एडिटोरियल पॉलिसीज अलग होते हैं और उसके हिसाब से वो काम करते हैं। और कुछ मीडिया हाउसेज जिससे जैसे कि हम लोग कहते हैं कि ये जो है हमारा विरोधी है, हमारे विरोधी पक्ष वाला भी कहते हैं कि ये हमारा उनके भाजपा के समर्थक लोग हैं, तो इस तरह के भी व्यू पॉइंट हैं। तो देखिए, ये जो दो डिबेट जो चल रहा है न्यूट्रलिटी का यानी निष्पक्षता का, इसके साथ आपको जोड़ना पड़ेगा ऑब्जेक्टिविटी। तो निष्पक्षता ही क्या ऑब्जेक्टिविटी भी है? ये एक बड़ा डिबेट है पत्रकारिता के क्षेत्र में कि ऑब्जेक्टिव होने के लिए निष्पक्ष होना क्या जरूरी है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव होने के लिए कभी ना कभी आपको पक्ष भी लेना पड़ता है, किसी एक पक्ष के साथ खड़ा होना पड़ता है। जैसे कि हम जैसे राजनीतिक क्षेत्र में आज हम लोग काम कर रहे हैं तो हमने अपने मन में बनाया और अपने जीवन में जो भी अनुभव था कि इस पक्ष के साथ खड़ा होकर जिस क्षेत्र में या जिनके लिए हम काम करना चाहते हैं वो उसके लिए हम अपना जीवन देंगे और काम करेंगे।
ऐसा ही विचार के साथ हमारे जो विरोध में काम कर रहे हैं, जो उनके साथ भी ऐसे ही विचार से वो भी काम कर रहे हैं। ये है उनके जो विचार को, उनका एरिया ऑफ प्रायोरिटी जो है, कंसर्न है, वो थोड़ा अलग है, हमारा थोड़ा अलग है। कुछ क्षेत्र में हमारा ओवरलैप भी होता है कि उनके भी कंसर्न है, हमारे भी कंसर्न है। तो राजनीतिक कार्यकर्ता जो भी काम कर रहा है एक दूसरे के प्रति वो समझता है, संवेदनशीलता भी है कि उनका काम का क्षेत्र ये है, उनकी प्रायोरिटी ये है, उनका कंसर्न ये है। लेकिन टीवी का डिबेट में और जो पत्रकारिता में भी देखें तो पत्रकारिता जो मेन स्ट्रीम है उसको भी अपनी एक निष्पक्षता या उसको निष्पक्ष दिखना भी होगा।
नहीं, ये तो बहुत
अब ये उनकी जिम्मेदारी है, ये जितनी भी जिम्मेदारी है।
नहीं, ये तो अच्छी बात आपने बताई कि पत्रकार को कैसे होना चाहिए था। ये जो आपने बात कही ये बहुत ज़रूरी बात है कि पत्रकार को निष्पक्ष होना चाहिए और ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि आपको उसकी वजह से कोई अपने ऊपर संकट महसूस होता है क्या?
नहीं, हमारे लिए तो देखिए, हम तो यहाँ कोई नौकरी, हमारा कोई नौकरी नहीं कर रही, मिशन मोड का काम है अपना।
वो काम तो वो खुद ही कर रहा है आप।
हम यहाँ पर पार्टी ने हमें काम दिया कार्यकर्ता के नाते, हमें न कोई तनख्वाह मिलता है ना हम उसके उसके लिए काम करते बिना तनख्वाह, तो हम लोग वॉलंटियर्स हैं।
अच्छा, ये सही, ये ये सारे लोगों के साथ है, सारे लोग वॉलंटियर के तौर पे काम करते हैं।
हम लोग एक हाँ, एक हम लोग जो है, हाँ नहीं, हम लोग का ये वॉलंटियर
अच्छा, ये नई जानकारी है मेरे लिए।
में ऐसा नहीं है।
नहीं, अलग अलग जगह अलग अलग हमारे जो पूरे टीम है उसमें काफ़ी लोग, बाकी लोगों को उनको तनख्वाह भी मिलती है, सैलरी भी दी जाती है, लेकिन वो कार्यकर्ता ही हैं, उस तरह के सैलरी वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो उनको मेन स्ट्रीम पत्रकारिता में मिलती होगी।
सैलरी भी दी जाती है।
हाँ, हालांकि वहाँ पे जाके हम, मैं जानता हूँ कि उतने कमिटमेंट वाले लोग हैं और कैपेबल हैं कि वो मेन स्ट्रीम पत्रकारिता में जाएं तो कहीं कई गुना अधिक सैलरी मिल सकता उन्हें।
ये ये मेरा सवाल भी था बख्शी जी, और कविता ये आपसे भी सवाल है, आ, मतलब आप लोग भी जवाब दे सकते हैं कि क्या ऐसा कुछ हो सकता है कि कोई काम माउथपीस में रह के एक पत्रकार कर रहा हो और बाद में कोई ऐसी कहानी, कोई ऐसी सक्सेस स्टोरी कि वो फिर मेन स्ट्रीम मीडिया में जाके और वहाँ पर भी वो काम कर सके, वहाँ पर भी उसको उतने खुले मन से स्वीकार किया जाएगा क्योंकि उसकी पक्षधरता सामने है सबके। कविता,
नहीं, मैं तो मानती हूँ कि इसमें ये बिल्कुल हो ही सकता है, क्योंकि आ, मैं हमारे पत्रिकाओं के बारे में कहूँ तो बेहद काबिल लोग जो हैं, जिनकी काबिलियत को लेकर के बहुत सारे लोग कोशिश भी करते हैं कि नहीं इनकी ज़रूरत है हमको अच्छे अच्छे मैगजीन्स में सारी चीज़ें, लेकिन they are choosing to do this work. लेकिन आ, मैं बार बार मैं ये सोचती हूँ, मैं आ, मैं सोच भी रही थी इस बारे में जो शिव शक्ति ने कहा जिस बारे में, और मैं इस चीज़ को रखना चाहती हूँ कि मेरे लिए बार बार वो सवाल है कि सत्ता से सवाल करना और सबसे अच्छे और मजबूत तरीके से करना विथ ऑल द फैक्ट्स और ये सारी चीज़ें, इनकी जगहों को बचाए रखने के लिए काम करना मैं ज़रूरी मानती हूँ और इसलिए मैं ये काम करती हूँ। अगर बाय चांस जो काल्पनिक आपने सवाल किया, मैं ये कह सकती हूँ कि मेरा मानना है कि अगर काल्पनिक तरीके से कोई सत्ता चले तो सत्ता के आ, के पक्ष में सहमति बनाने वाली पत्रकारिता में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है और मेरा मानना है I'm, it may not be accepted by uh, uh, by uh, Dr. Kango here or others, I'm not sure.
Doctor Congo.
लेकिन मेरा मानना है कि वामपंथ को भी सोचना चाहिए इस पर कि अगर कहीं आपकी सत्ता हो तो आपकी सत्ता के पक्ष में सहमति करने के लिए कोई एक पत्रकार चले और उसमें सरकारी पैसे पर वो चले और सारी चीजें चले, ये ना हो, बल्कि सर आपसे सवाल करेंगे तो आपका माने सचमुच में अगर वो क्रांतिकारी सत्ता है तो वो चल पाएगी। यहाँ मैं एक और बात कहना चाहती हूँ कि मैं नहीं मानती जो आपने पूछा इनको ज़फ़र साहब को, मैं उसको बहुत फेयर क्वेश्चन नहीं मानती कि आप सभी विचारों को आप स्पेस देंगे कि नहीं। सभी विचारों को स्पेस देना ये किसी भी पत्रकारिता को नहीं करना चाहिए। मेरा मानना है कि अगर कोई विचार है हमारे देश में और ये सारे चैनलों पर भयानक उसके पास में स्पेस है, इनऑर्डिनेट स्पेस है मुसलमानों को गाली देने का और फेक न्यूज़ फैलाने का, वो सोशल मीडिया और ऑफिशियल मीडिया के जरिए अगर पूरा हो रहा है तो उसको और बुला बुला करके स्पेस देने की कोई ज़रूरत नहीं है किसी पत्रिका को, बल्कि नहीं नहीं मैं मैं बिल्कुल दे रही हाँ बिल्कुल नहीं,
नहीं, ये तो आप आज की एक विशेष स्थिति की बात कर रही हैं। मैं एक आइडियल स्थिति की बात कर रहा हूँ जिसमें जिसमें सबको स्पेस देना हमारा काम है। मेन स्ट्रीम मीडिया का काम है कि वो सारे विचारों को स्पेस दे, ना कि एक एक पक्ष विशेष में जाके खड़ा हो जाए, जैसा कि आज हो रहा है। यही तो आप इसको गलत कह रही हैं। फिर आप इसको जस्टिफाई कैसे कर सकती हैं कि एक ही पक्ष में खड़ा रहे पत्रकार?
एक ही पक्ष नहीं, वो तो नहीं है ना। मैं कह रही हूँ आज तो you have to face the reality कि आज तो एक ही आज तो नहीं है, you can not pretend that this is an ideal situation और सारे पक्षों को हमें बुला बुला के देना है, आज तो है नहीं।
ठीक बात है, ठीक बात है,
आज उस पक्ष के खिलाफ कैसे बचाएं किसी आवाज को, उसका संकट है, उस काम को करना।
हम्म, ठीक बात है। डॉक्टर कांगो भी कुछ कहेंगे, क्योंकि आपने एक एक सवाल वामपंथ के ऊपर किया था और उसके बाद
नहीं, जो बुनियादी सवाल खड़ा हो जाता है, देखिए पार्टी में कोई भी सहमति होने के पहले अलग अलग विचार होते हैं। तब पार्टी का जो पत्रकार होता है उसके सामने ये बड़ा सवाल होता है कि जब डिस्कशन चल रहा है पार्टी में तो ये अलग अलग विचारों को अपने पत्रकारिता में कितना स्थान दें, क्योंकि एक्सपेक्टेशन ये है कि पार्टी की पोजीशन डिसाइड होने के बाद ही उसको लोगों के सामने लाया जाए। तो ये बड़ी दिक्कत का सवाल होता है। लेकिन पत्रकारिता में जब डेवलपमेंट होती है तो आजकल पॉलिटिकल पार्टीज में विरोधी विचार, पार्टी के अंदर जो अलग अलग विचार है, विरोधी विचार मैं नहीं कहूँ, अलग अलग जो विचार है उसको भी स्थान देना चाहिए, उसको भी पब्लिश करना चाहिए, बड़ा दिक्कत।
ठीक बात। आखिरी कमेंट जफर साहब से, उसके बाद पब्लिक यहाँ से जो हमारे दर्शक हैं इन लोगों से सवाल लेंगे।
मैं आपका जो सवाल था उसके बारे में जवाब देना चाहता हूँ कि पार्ट किसी ऐसे फोरम से जुड़ने के बाद क्या main stream, I mean National Herald का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तब से लेके आज तक एडिटर के लेवल से लेके और वो जूनियर मोस्ट लेवल तक लोग आए हैं, गए हैं।
ji.
और वो अभी हमारे यहाँ एक लड़का फॉरेन न्यूज़ एजेंसी में गया है और लोग जाते रहते हैं। मेरे ख्याल से इतनी बड़ी वो प्रॉब्लम नहीं है।
जी। हाँ।
ये कम से कम जिस प्रकार के पे, पेपर से मैं जुड़ा हुआ हूँ।
आप हाँ बताइए। जी।
देखिए, ये जो सत्ता का पक्ष और सत्ता के विरोध का विषय है तो देखिए आज से करीब पाँच छः साल पहले यदि 2011-12 की स्थिति देखेंगे तो हमें तो पता भी नहीं था कि हम लोग, मैं लगभग दो दशक से काम कर रहा हूँ, पता भी नहीं था कि कभी हम सत्ता में आ भी पाएंगे। तो ये क्या है कि लोकतंत्र के अंदर आज हम सत्ता में हैं, कल कोई और सत्ता में है, और जो जिसका कार्य है उस हिसाब से वो कार्य करता है तो उसके हिसाब से उसको लोक समर्थन मिल, जन समर्थन प्राप्त होता है। तो इसमें सत्ता का विरोध के जगह मैं चाहता हूँ कि नीतिगत विरोध हो। जहाँ हम ये देखें कि एकदम विचारधारा की पटरी से उतर के कुछ काम हो रहा है तो वहाँ पर उसके अलग अलग फोरम है, तरीके हैं और पार्टी के अंदर होता है।
लोगों से सवाल ले लेते हैं। आप अपना नाम बता के और संक्षेप में केवल सवाल बस रखिएगा।
जी।
हाँ।
सर नमस्कार, आशीष पांडे नाम है मेरा, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का रिसर्च स्कॉलर हूँ। एक सर सवाल बख्शी सर से मेरा ये है कि सर जो ये पत्रिका निकलती है, कमल संदेश है या ये पांचजन्य है, मैं सर इससे ये जानना चाहता हूँ कि जो उसमें लिखने वाले लोग हैं उस खबर की सर सत्यता कितनी होती है और उस सत्यता को आप लोग सर कैसे जांचते हैं? क्योंकि मैं दस्तक उसी विद्यालय का पढ़ा हुआ हूँ और कई बार ऐसी चीज़ें देखने को आती हैं जो समाज में हमारे होती नहीं और उसमें लिखी होती हैं।
ठीक बात।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि सर उस सत्यता को आप कैसे जाते हैं, क्योंकि आप प्रिंट में जाइए सर बैठे हुए हैं नेशनल, तो उसमें तो सर एक एडिटोरियल बोर्ड होता है, एडिटर है, उस खबर को देखेंगे, छापेंगे, रिपोर्टर ग्राउंड पे गया है, या इसमें कैसे खबर की सत्यता को जांचा जाता है?
देखिए, जहाँ तक कमल संदेश का विषय है वहाँ तक मैं अपनी बात बोल सकता हूँ। और उसमें यह है कि हमारी जो पत्रिका है वो रजिस्टर्ड पत्रिका है और देश में जो भी कानून है पत्रकारिता से संबंधित वो सभी हमारे ऊपर लागू होता है। और देश में जितने भी अदालत हैं उन सब के जुरिस्डिक्शन हमारे ऊपर हैं। कोई भी ऐसा खबर यदि हम लोग छापने की जब मतलब गलती से भी छप भी जाए तो केवल हमारी ही नहीं, वो पूरी पार्टी की बदनामी हो सकती है। तो इसलिए हम इसके मामले में डबली श्योर हैं, क्योंकि ये कोई टीवी डिबेट नहीं है कि एक बार आपने कह दिया तो कल कह दिया, मैंने मेरे जो मेरा जो स्टेटमेंट था उसको गलत कॉन्टेक्स्ट में आपने कर दिया और उससे बचकर निकल गई। ये पत्रकारिता है। एक बार जब वहाँ पे ये प्रिंट प्रिंट में एक बार यदि छप गया तो कई सौ वर्षों तक के लिए वो तथ्य बनकर वो रहता है। तो उसकी हम ध्यान रखते हैं और आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कोई गलत खबर वहाँ पे छपा हो।
एक सवाल यहाँ से यहाँ से ले लीजिए, आगे से ये।
बख्शी जी से और कविता से है। मूल बात ये कविता ये मैं पूछना चाहता हूँ कि अभी जिस तरह की होपलेसनेस है रोज़गार को लेकर और तमाम इकोनॉमी को लेकर जो बख्शी साहब भी स्वीकार करेंगे, चाहे सरकार <clears throat> दावे कर रही है, उसको लेकर लोगों तक आप इतना लिख रहे हैं, क्या वो पहुँचता नहीं है जिस तरह से लेफ़्ट का स्पेस श्रिंक हुआ है? और बख्शी जी, क्या आपको लगता है कि आपके लिखने की वजह से पार्टी आगे बढ़ रही है या बीजेपी की विचारधारा आगे बढ़ रही है, जो बात अतुल ने भी कही? लेकिन ज़्यादा मैं चाहता हूँ कि जो लेफ़्ट का स्पेस श्रिंक हो रहा है तो फिर आप जो कह रही हैं बहुत अच्छी हमारी मैगजीन है, लोग तारीफ़ भी करते हैं। एक तो होता है कि लोग वही लोग पढ़ते हैं जो जिनको एको चैम्बर है लेफ़्ट को वही पड़ेगा राइट को तो बीच के स्पेस तक आप लोग क्यों नहीं
हाँ मैं बिल्कुल मानती हूँ कि बहुत ज़रूरी सवाल किया आपने। तो इसके लिए ही हम लोग कोशिश करते हैं, देखिए पार्टी ऑर्गन तो पार्टी ऑर्गन रहेगा, लेकिन और भी स्पेसेस हों जिससे कि सोशल मीडिया के भी और ये चीज़ें, उसकी कोशिश ज़रूर है हम लोगों की, और आप सही कह रहे हैं। लेकिन मैं ये मानती हूँ कि ऐसा नहीं है कि बातें नहीं पहुँचती, बातें पहुँचती हैं। हम लोगों की हिंदी पत्रिका भी है जो बिल्कुल सबसे गरीब लोग जो आ, आ, जिन तक आ, बहुत सारी बातें अदरवाइज़ नहीं पहुँचती, वो उन्हीं पत्रिकाओं के ज़रिए पहुँचती हैं। लेकिन सवाल यह है कि मुझे लगता है कि स्पेस श्रिंक हो रही है कि बढ़ रही है। अब देखिए किसान आंदोलन है तो आप वहाँ वामपंथ को देखते हैं, मैं मानती हूँ स्पेस बढ़ भी रही है, लेकिन इलेक्टोरल अरीना के नियम कुछ का कुछ खास तरह के हैं, उन इलेक्टोरल अरीना में भी जीतना होगा ज़रूर, लेकिन उसमें जीतने में, उसमें जीत हासिल करने में लाखों वोट पड़ने के बाद भी संकट होता है, वो एक अलग सवाल है, मैं उसको अलग रखूँगी। लेकिन मैं ज़रूर ये कहूँगी कि इस समय जो हम लोगों का काम है, नीचे तक जिस बात को पहुंचाना और एक तरह से डेली एक ऐसे चीज़ को बैटल करना, उससे लड़ना जो बहुत ही जहरीला है, बहुत ही देश को बांटने वाला है और रोज़ पर रोज़ झूठ है जो मीडिया के जरिए भी आ रहा है और मीडिया के अथॉरिटी के साथ आ रहा है, ये और भी ज़्यादा कठिन हो जा रहा है। I don't have an easy answer to that, काफ़ी कठिन काम।
देखिए आपने जैसे सवाल किया कि हम अपना रोल कहाँ तक मानते हैं तो हम कभी भी ये दावा नहीं करते कि हमारा एक बहुत ही ऐसा कंट्रीब्यूशन है जिसके आधार पर पार्टी अपनी नीतियाँ तय करती है। पार्टी के अंदर बहुत सारे विभिन्न फोरम हैं और उस पर डिबेट डिस्कशन होकर जब नीति तय होता है तब हम लोग उसको अपने पत्र अपने जो पत्रिका है उसमें उसके माध्यम से अपने कार्यकर्ताओं तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। और यह जो हमारा लोकतंत्र है उसमें कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि वो अकेला पूरे लोकतंत्र को चला रहा है। और जो लोग ये बोलते हैं कि आज सरकार अकेला पूरी जनता को चला लेगी तो उनका भी दावा जो है उनको बचना चाहिए ऐसी बातों से, क्योंकि ये कई बहुत बड़ा दावा है कि इतने बड़े देश में और कोई एक विशेष सेक्टर, कॉरपोरेट सेक्टर हो या कोई मीडिया का सेक्टर हो, पूरे देश पे काबिज हो जाए। क्योंकि मेरे हमारा जो देश है इसमें जो हमारा जनतंत्र अभी तक इसलिए जीवित रहा है कि यहाँ पे जो जनविवेक है वो जनविवेक कहीं ना कहीं नीर क्षीर विवेक से चलता है और समय समय पे इसने बड़ी सत्ता, बड़ी से बड़ी सत्ता को उखाड़ा है, पछाड़ा है और नई रचना गढ़ी है।
आगे भी आगे भी उखाड़े बढ़ेगा आप एक और सवाल एक और सवाल ले लेते हैं आपको।
रही आगे आगे क्या नहीं, इसमें दूसरी बात मैं आता हूँ। दूसरी बात इसमें जो आपने कहा एक और विषय कि अर्थव्यवस्था और बेरोजगारी का बात। देखिए, ये जो पूरा डिबेट चला चुनाव के पहले भी चला था और आपको याद होगा कि एक बार डिमोनेटाइजेशन के बाद हमारी जो विकास दर थी एक तिमाही की पाँच प्रतिशत से नीचे आ गई थी और उस वक्त पूरे देश में इतना शोरगुल मचा था कि अब तो पूरी इकोनॉमी तबाह बर्बाद हो गई। लेकिन तभी भी हमने कहा था कि ये जो इकोनॉमी है रिकवर करेगी और आने वाले समय नहीं किया, ये आप कभी नहीं मानेंगे, ये आप कभी नहीं मानेंगे कि रिकवर नहीं किया।
अच्छा हम अगला सवाल ले लेते हैं।
ये एक ही
बख्शी जी एक अगला सवाल।
नहीं, मैं
आप जो आप एक मिनट, पहली तिमाही में, पहली तिमाही के बाद जो पाँच प्रतिशत से दर, उसके बाद दर ऊपर गया कि नहीं?
बख्शी जी
और ये दौर हमेशा अर्थव्यवस्था में आती है।
बख्शी जी बख्शी जी बख्शी जी, मैं एक ही, नहीं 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 नहीं, एक मिनट, नहीं नहीं, एक मिनट, एक सवाल के पहले मैं एक ही मिनट बात करना चाहता हूँ।
आप लोगों से एक सवाल करूँगा, बख्शी जी के ऊपर ऐसे ना वो करें, एक सवाल ले और सवाल का जवाब। हाँ सवाल,
फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने तीन घंटे के भाषण में एक बार भी बेरोजगारी ये शब्द ही इस्तेमाल नहीं किया था। तो बख्शी जी, मैं इसके लिए बता रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं कि बेरोजगारी के बारे में ना आपने इलेक्शन के दौरान कहा, बाद में बाद में भी कुछ कहा।
बेरोजगारी, बेरोजगारी सुनिए, बेरोजगारी का डिबेट जो चुनाव का नतीजा आया उससे साबित हो गया।
चलिए ये आप अपना सवाल पूछे, आप अपना सवाल पूछिए। हम्म आप अपना सवाल पूछिए।
उन्नीस राज्यों में पचास प्रतिशत से ऊपर मत है।
हाँ
सर एक
अभी समझ लीजिए इस बात को, इस मुगालते में मत रहिए। आने वाले समय में क्या होगा वो भी समझ लीजिए।
हाँ,
अभी जो चेतावनी आप जैसे ताकतों के लिए।
एक अजीब सा मजाकिया दोगलापन चल रहा है।
कहाँ पर?
आ, मीडिया में भी और जब मेरा सबसे ये कि अगर मैं kavita krishnan जी को कुछ ईमेल आईडी करके मैसेज करूं, ट्विटर पे पहुंचूं, तो जो वो मीडिया में जैसा वो दिखाती हैं वैसा उनका बाहर भी रहता है और उनकी पार्टी के जो भी चीज़ें हो रही है उनसे भी उनका रिएक्शन जो होता है ना वही रहता है।
आपका सवाल किससे?
पर मुझे भाजपा का थोड़ा समझ नहीं आता कभी कभार कि आप बोल रहे हैं कि आप माफ नहीं करेंगे साध्वी प्रज्ञा जी को और इतनी बड़ी पोजीशन है उनके पास, मतलब माफ नहीं करना, तो मुझे वो थोड़ा कमल प्रदेश संदेश के थ्रू ही थोड़ा समझा दे कि आप वो बैलेंस कैसे करेंगे कि बाहर जो चल रहा है और जो आप आइडियल बोलते हैं कि हाँ चलिए, कुछ एडिटर लेटर टाइप का कुछ होता है क्या जिससे आप एक्चुअली हमें जस्टिफाई कर पाए कि नहीं हम दोगलापन तो नहीं कर रहे हैं, वैसा कुछ।
देखिए देखिए असल में क्या है, वो आप, आप जिस जगह पे खड़ी हैं वहाँ का प्रचार ही यही है। जिस जगह से खड़ी होकर आप बोल रही हैं तो वहाँ से आप यही बात बोलेंगे जो आप बोल रही हैं। इसलिए आपके बोलने से बहुत ज़्यादा हमें फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए क्योंकि आप देखिए पूरे देश के साथ जब आप नहीं चल पा रही हैं, पूरे देश में यदि हमारा वैसा कथनी और करनी में अंतर होता तो आज जो है हमारे साथ जनता इतनी बड़ी संख्या में खड़ी नहीं होती। और जहाँ तक है कि इस तरह की जो बहस है उसका प्लेटफॉर्म अलग है, वहाँ पर यदि बुलाएंगे तो हर मुद्दे पर हम ठीक से जवाब देंगे। लेकिन, लेकिन देखिए ये पूरा पॉलिटिकल प्रोसेस जो है और हमारा लोकतंत्र कई तरह के कॉम्प्लेक्सेस से गुजरता है। इसको इतना सिंपलिस्टिक हो के देखिए, इतने सिंपलिस्टिक क्वेश्चन करेंगे तब फिर बाहर के दुख के कोई और डिबेट में जाना ठीक रहेगा मुझे लगता है।
हाँ, मैं ये कहना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि इसको बिल्कुल सोबरली कहूँ क्योंकि मैं बहुत चिंतित और परेशान हूँ इससे। मुझे लगता है कि किसी भी प्लेटफॉर्म के किसी को, किसी पत्रकार को, किसी पोर्टल के जर्नलिस्ट को हम कहें कि आप तो देश के साथ कदम के क-, से कदम मिला करके क्यों नहीं चल पा रही हैं, देश ने तो वोट दे दिया, आप जो है वहाँ नहीं खड़ी हैं। उनका काम नहीं है कि वो वहाँ कदम से कदम मिला करके चलें। उनका काम है कि वो रोज़ आपसे सवाल करें, उनका काम है कि आपसे सवाल पूछें कि आप जो है आतंकवाद पर पोजीशन ले रहे हैं और आतंकवादी को एमपी बना रहे हैं।
ये सवाल है, ये काम, और ये काम चाहे किसी की भी सरकार हो, मैं कह रही हूँ कि आज जिनकी सरकार है वो एक बात, ठीक है, किसी भी दौर में कोई भी सरकार हो तो पत, पत्रकार का काम यही होगा, वरना वो पत्रकार नहीं होगा।
आखिरी एकदम समय आउट टाइम आउट का मुझे बोर्ड दिखा दिया गया। ज़फ़र साहब कुछ कहना चाह रहे हैं और हम ख़त्म करेंगे यहाँ पे इसके बाद।
वही वही जो कविता ने बात कही, पत्रकारिता का काम ही है सवाल करना और उससे सवाल पूछा जाना।
जी।
ये this is the essence of journalism.
ठीक बात।
If अगर आप पत्रकार।
मतलब ये बहस तो खैर लंबी खिंचती रहेगी मुझे लग रहा है कि ज़फ़र साहब ने बड़ी बात कही है। आ, बस एक चीज़ के साथ मैं अपनी बात को यहाँ पे इस, इस सत्र का अंत करना चाहूँगा कि हमारे साथ बख्शी साहब बख्शी साहब हैं और हमारे साथ कविता हैं। आप दोनों लोग जेएनयू के एलुमनाई हैं तो एक दक्षिण के धड़े में खड़े हैं एक वाम के धड़े में खड़े हैं तो वो जो तस्वीर बनाई गई है कि जेएनयू कुछ और है या एक तरफ खड़ा है ऐसा नहीं है। हमारे बीच में बख्शी साहब भी हैं और जेएनयू बहुत सारे ऐसे लोगों को निकालता है। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।